नमस्कार राज की बात में आपका स्वागत है सनातन धर में कुछ शब्द है और उसमें से एक संटेन से पाप का घड़ा भरना यानि कि जब गलतियां इतनी जादा हो जाए कि अब उसे इग्नोर नहीं किया जा सकता तब सजादी जाती है और उस बीच गलतियों पर टोकना रोकना सही नहीं है क्योंकि अगर सुरुआती दौर पर गलतियों पर टोकना रोकना शुरू कर दिये तो उसके बाद उसकी गलतियों के सुधार के गुंजाइस होगी जब वो सजासे बच जाएगा कुछ ऐसे ही बात केजरी गैंग को लेकर चल रही है अरविंद केजरीवाल को गलति करने की छूट एडी ने दी एक के बाद एक समन भेजे गए और वो इग्नोर करता रहा वो सिच्विशन क्रियेट कर दिया कि अब एडी के पास और कोई दूसरा विकल्प नहीं बचा क्योंकि एडी चाहते थी एडी के टीम वाले चाहते थे कि अब केजरीवाल पहले समन में पूश्टाच के लिए ना आए बाद ताकि उनको जो गलती करना है वो जादा करें और फिर कोट का दर्वाजा भी बंद हो जाए अंत में केजरीवाल कोट में गया कोट में जाने के बाद वो खुद ही ऐसे फस गया कि जब कोट से फैसला आया कि कोई भी समन को इलीगल नहीं कहा जा सकता आपको कॉपरेट करना पड़ेगा और आप कॉपरेट नहीं कर रहे हैं मतलब एडी को हरी जंडी मिली अब जाएए और अरविंद केजरीवाल को उसी तरीके से गिरफतार करके लाएए जैसे दूसरे नेताओं के घर पर जाकर छापे मारी पूश्ताच और उसके बाद हिरासत में लिया जाता है कुछ यहीं सिती संजे सिन को लेकर है और फिर से संजे सिन की गिरफतारी होने वाली है क्यों? क्योंकि संजे सिन ने जो एफिटिफिक दायर किया था जमानत के लिए और सुप्रिम कोट ने जब जमानत दी थी तो सुप्रिम कोट के तरफ से एक ही शर्त रखी गई थी और वो शर्त थी कि आप शराब घोटाले से जुड़ी हुई बाते बाहर में मीडिया के सामने नहीं करेंगे और संजे सिन के वकील ने यही बात हलप नामे में एफिडिविट में लिखित रूपते दी थी कि हम बाहर जाएंगे तो बहाँ पर जाकर शराब घोटाले से जुड़ी हुई वो बाते नहीं करेंगे जिससे इन्वेस्टिगेशन प्रभावित हो और बाकी जो सर्ते थी वो तो लोवर कोट को तैग करना था क्योंकि इन्वेस्टिगेशन से जुड़ी हुई सारी बाते उनको पता थी और इसलिए सुप्रिम कोट ने केवल एक शर्त रखके लोवर कोट के हवाले कर दिया जहां पर चर्चाय चली बहस चली और संजे सिन के वकील ने कहा कि पॉलिटिकल एक्टिविटी पे रोक नहीं लगाना चाहिए क्योंकि संजे सिन आम आदमी पार्टी के एक बड़े मेता है स्टार परचारक है और लोगसभा चुनाब है तो इसलिए लोवर कोट ने उसमें भी कुछ शर्टे लगा दी और कहा कि आप चुनाब परचार के लिए जाएं लेकिन मुबाइल का लोकेशन हमेशा आउन रहना चाहिए आप E.D. के अधिकारियों को ये बता कर जाएं कि हम यहाँ पर प्रेस कॉंफरेंस करने जा रहे हैं यहाँ पर रैली करने जा रहे हैं यहाँ चुनाब परचार करने जा रहे हैं ताकि E.D. के अधिकारी अवेर रहे और आपके उपर नजर बनी रहे कि आप वहाँ पर क्या-क्या बोलते हैं इसी तरीके से दूसरे जो पासपोर्ट जब्ट करने से लेकर जब इस पर बात चली कि आप NCR छोड़ कर बाहर नहीं जा सकते, पासपोर्ट जब्ट करने का तो मतलब था कि देश से बाहर नहीं जा सकते, तो फ्लाइट रिस्क के मामले में इनके वकील ने फिर हलप नामा दिया कि देश छोड़ कर बाहर नहीं जाएंगे, ये भागने वाले लोग में से नहीं हैं और राजसभा के सांसद हैं, तो इनके उपर इतना भरोसा किया जाना चाहिए, पोलिटिकल बात देताएं हैं, वहाँ भी ये परचार करने के लिए जाएंगे, गुजरात में आम आद्मी पार्टी का कंड़िडेट है, वहाँ भी परचार करने के लिए जाएंगे, अस्वा में भी जाएंगे, इसलिए कम से कम इस बात का ख्याल रखा जाएं, लेकिन फिर्वी कोट ने उस पर शरत बाहर आया और बाहर आने के बाद पहली बार उसने मीडिया के सामने जो बाते कही उसमें सीधे सराब घोटाले के उपर आ गया ये उसकी पहली गलती थी जिसके लिए एडी ने नमबर बन नोट कर लिया कि पहली गलती तो संजेसी ने कर दी और ऐसा भी नहीं है कि पहली गलत को लिस्ट में शामिल करके कोट में पेश करने के लिए रख लिया लेकिन उसके बारे में तुरत ही कारवाई नहीं की उसके खिलाब कारवाई नहीं की लेकिन संजे सिन्ने क्या किया संजे सिन्ने बड़ी गलती कर दी कि पूरे के पूरे शराब घोटाले पर सवाल उठा दिय कि ये एकसाइज पॉलिसी स्कैम ही नहीं है ये कोई घोटाला नहीं है इसमें तो भारतिय जनतापाटी के शुर्ष नित्रित्व शामिल हैं उसने सवाल उठा दिया अरविंद केजरिवाल निर्दोश हैं ये तो कोट की अब मानना है क्योंकि कोट ने अगर अरविंद केजर मतलब है कि घोटाला हुआ है और घोटाले की बात तो सीधे सुप्रिम कोट ने भी मानी थी जब कहा गया था कि 328 करोर रुपया तो इसमें प्रॉफिट हुआ है एक्स्ट्रा मार्जिन हुई है और इसके हेर फिर हुआ है ये 100 करोर के किक बैक मनी की बात नहीं है बलकि इस से भी जादा मार्जिन है और उसका इस्तेमाल कहा कहा किया गया ये इन्वेस्टिगेशन का सब्जिक्ट है इसलिए मनी सिसौदिया के कीरिटी पेटिशन को भी सीधे नकार दिया गया कि अभी ED का मानना है कि इन्वेस्टिगेशन जो हो रहा है उसमें मनी सिसौदिया के ब प्राइल सुरू करें सारे इन्वेस्टिगेशन को पूरा करें ताकि ये जो पॉलिटिसियन हैं ये सिर्फ आरोपी न बने रहें या तो सजा मिले या दोश मुक्ती हो जाए और बरी हो जाए ये बात एडी ने कही मतलब सुप्रिम कोर्ट तक ने माना है कि शराब घोटाला तो हुआ दिल्ली में एक साइज पॉलिसी में परिशानिया बढ़ी सुप्रिम कोर्ट ने आमाद्वी पार्टी को भी सीदे कटगरे में खड़ा किया था और सुप्रिम कोट से लोवर कोट तक हर जगह जो टिपनिया होई चाहे दिल्ली हाई कोट में हो हाई कोट के जज ने भी ये बताया और बोला कि जिस तरीके से मार्जिन बनी बढ़ाई गई सौथ लोबी की बात है जो सरकारी गवाह बनने वाले लोगों ने कहा है इसका कि घोटाला तो हुआ है और जो इसर संजे सिन बोल रहा है कि शराब घोटाला तो कोई घोटाला ही नहीं है यहां तो घोटाला हुआ ही नहीं है अरविंद केद्रिवाल दोशी नहीं है अरविंद केद्रिवाल तो जूटे आरोप में फसाये गए हैं जबकि ये भी एक और कहा कि शराब घोटाले से जुड़ू ही बाते हम नहीं करेंगे आप पॉलिटिक्स कर रहे हो आप केजरिवाल के साथ हो इसको राधनितिक तरीके से बताओ लेकिन सीधे घोटाले पर इन्वेस्टिकेशन पर इडी पर सवाल ना उठाओ कोट पर सवाल ना उठाओ कि इनक जो मनी सिसोधिया को करीब करीब 14 महीने से जेल के अंदर रखा गया है इसमें भी बड़ी कॉंस्पिरिसी है जब कॉंस्पिरिसी की बात करते हो तो उसमें कोट भी शामिल हो जाता है क्योंकि एडी के पास तो यह अधिकार नहीं है एडी को तो 24 घंटे के अंदर ही कोट मे हिरासत ली जाती है पहले इडी की हिरासत में फिर CBI की हिरासत में फिर नियाएक हिरासत में यानि की हिरासत ही है और वो कोट के फैसले पर डिपेंड करता है कोट चाहे तो बाहर कर दे चाहे तो हिरासत दे दे मतलब आपने इस बड़े कॉंस्पिरेसी में कोट को भी फशा उसके बाद इडी ने लिस्ट तयार करने शुरू कर दी और संजय सीन घूम घूम कर जितनी भी सभाय किया जितनी भी प्रेस कॉंफेंस किया उपवास के दौरान हो जंतर मंतर पर हो राजगाट पर हो हर जगह पर उसने केवल और केवल शराब घोटाले से जुड़ी बाते की वो रादितिक बाते नहीं की बलकि शराब घोटाले के उपर सवाल उठाया और इडी के पास ये पूरी की पूरी एक एक करके लिस्ट तयार हुई है कि देखिए हमने पहले ही कहा था कि इन केद्रिवाल गैंग के लोगों को अगर कोट से बाहर जाने दिया जाएगा तो य भरम पैदा करने की कोशिश करेंगे अरजक्ता का महौल कोशिश करेंगे बनाने की क्योंकि ये अराजक तत्व है ही ये ऐसे अराजक तत्व हैं जिसने पहले अरविंद केजरिवाल के दिमाग से सरकार को चिट किया यानि की अरविंद केजरिवाल ने क्या चिटिंग किया सुरुआती दोर से ये अभी भी कह रहे हैं IRS की नौकरी छोड़ कर क्यों आए समाज सेवा के लिए IRS रहते हुए अर्विन के जिरिवाल ने दो साल तक एजुकेशन लीव लिया हाई एजुकेशन के लिए जो सिविल सर्वेसिस के अधिकारियों के लिए मानने होता है दो साल तक पैसा भी लिया सरकार से और अमेरिका में जाकर वो आर्टी आई पे पढ़ाई नहीं किया बलकि ये तरीका डेवलप किया कि अगर हम एक आंदोलन खड़ा करेंगे तो उसके लिए हमें क्या-क्या विवस्थाएं करनी चाहिए कैसे विदेश में बैठे एंटी इंडिया गैंग के साथ समपर करना चाहिए और वही यहां पर आके इस्तिफा दिया और उसके बाद इसका जो कबीर फाउंडेशन था इंजियो जिसमें मनीच सौधिया भी था ये पहला इंजियो ऐसा था जो दो कलोड के फंड से शुरुआत जिसकी होती है और फंड वो फोड फाउंडेशन का होता है ये पहली सरकारी पैसे सरकारी खर्ष से तुमने पढ़ाय की और उसका उपयोग सरकारी कामों में होना चाहिए था जबकि तुमने अपने लिए परसनल बेनिफिट के लिए काम किया कहा समाच सेवा कर रहे हैं और उसके बाद धीरे धीरे ये फोड फाउंडेशन के पैसे से पाटी बनाने की गतिविदियां शुरू किया जिसकी जाच होनी चाहिए थी उसके लिए स्पेशल प्रोवीजन जो था क्योंकि उस समय कवीर इंजियो के पास कोई एपसी आरे लाइसेंस नहीं था और इसके लिए होम मिनिस्ट्री से स्पेशल प्रमिशन की जरूरत थी कॉंग्रेस की सरकार केजरिवाल ने वहां भी सेटिंग कर लिया लेकिन कॉंग्रेस को क्या पता था यही केजरिवाल हमारे लिए काल बनेगा और यही स्थितियां संजे सिन को लेकर है पूरा का पूरा केजरी गंग यही गलतियां दोहरा रहा है इडी सुबूत इकठा कर रही है और अ आपका घड़ा फिर से भर चुका है और अब E.D. कोट से इनके जमानत को कैंसल करने के अपिल करने वाली है कि हमने एक को जमानत के लिए विरोध ना करके ये जता दिया कि हम इनको बाहर भेजना चाहते हैं लेकिन ये तो पूरे गोटाले को कवर अप करना चाहते हैं बाहर ये अपना चाल चरितर चेहरा जो ओरिजिनल है ये दिखा देते हैं जिसके कारण अब इन लोगों को जमानत नहीं मिलनी चाहिए इसको फिर से गिरफतार किया जाना चाहिए हिरासत में रखना चाहिए और फिर से पूस्ताच की जाएगी यही बज़ा है कि E.D. ने अब त साथ और देतरिया में सायोग ताकिसी तरही खबर हम आपके लाते रहें धन्यवाद